हेलो पेरेंट्स, आज मैं आपको singular और plural के बारे में बताऊंगी कि बच्चों को आप कितने आसान तरीके से singular plural learn करा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। बच्चों को singular plural लर्न कराने के लिए एक तरफ आप सिंगल ऑब्जेक्ट की पिक्चर बनाइए, दूसरी तरफ एक से ज़्यादा पिक्चर की पिक्चर्स बनाइए और उसके बाद उन्हें कलर करने के लिए दीजिए और उसके बाद उन्हें समझाइए कि इसे singular कहते हैं यानी सिंगल ऑब्जेक्ट और इन्हें plural बोलते हैं एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट। बच्चों को जब singular और plural में डिफरेंस समझ में आ जाएगा उसके बाद उन्हें डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग समझाइए। जैसे कि बच्चे noun की डेफिनेशन पहले ही लर्न कर चुके थे। Noun can refer to one or more than one person, place, animal और थिंग। कि noun जहाँ कहाँ कौन कौन से वर्ड्स में यूज़ होता है, पर्सन में, प्लेस में, एनिमल में और थिंग में। तो जो पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग्स होते हैं उन्हें ही हम noun कहते हैं। तो उसी के बाद आप singular और plural समझाइए। Singular noun. Noun can defined as that names one person, animal, place or thing is called singular noun. जहाँ पर हमारा पर्सन सिंगल हो, एनिमल भी सिंगल, प्लेस और थिंग, ये सब हमारे सिंगल यूज होते हैं, उसे हम Singular Noun कहते हैं। उसके बाद plural noun, a noun that names more than one person, place, animal और थिंग। जहाँ पर हम एक पर्सन से ज़्यादा, प्लेस से ज़्यादा, एनिमल से ज़्यादा और थिंग से ज़्यादा यूज़ करते हैं nouns, उनको हम Plural Noun बोलते हैं। उसके बाद एग्जाम्पल्स ऑफ Singular Noun. बच्चों को कुछ एग्जाम्पल दे के समझाइए। Singular Noun जैसे हाउस, बॉय, कैट, काउ। उसके बाद examples of plural noun. Plural noun में हाउसेज हो गया ये, बॉयज, कैट्स और काउज। तो आप उन्हें बता सकते हैं कि Plural Noun में हम पीछे क्या लगा देते हैं, एस लगा देते हैं। उसके बाद singular और plural लर्न करने के लिए उन्हें इस तरह से कुछ वर्ड्स दीजिए, जैसे car, cars, toy, toys, girl, girls, fan, fans, tiger, tigers. Next topic आता है इसमें rules of use plural form. क्योंकि हम हर वर्ड के पीछे एस नहीं लगा सकते, उसके लिए भी कुछ रूल्स बनाए हुए हैं इसमें। तो बच्चों को आप इस तरीके से लेटर्स लिख के दीजिए कि जिस वर्ड के पीछे CH, SH, O, S, SS, X और Z, अगर ये लेटर्स आते हैं तो हम उसमें S नहीं लगाएंगे, क्या लगाएंगे, ES लगाएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है branch, branches, dish, dishes, mango, mangoes, bus, buses, loss, losses, fox, foxes. और एक स्पेशल वर्ड आता है क्विज, तो यहाँ पे पीछे जेड बना हुआ है तो यहाँ पर हमारा डबल जेड आ जाएगा और उसके बाद ES लगेगा। तो आप इस तरीके से बच्चों को सिखाइए। उसके बाद आता है यूज ऑफ ओ। अगर वर्ड के पीछे ओ लगा हुआ है तो हम सिंगल एस यूज करते हैं, बट अगर लेटर हमारा ओ पहले लगा हुआ है यानी वॉवल हमारा स्टार्टिंग में यूज हो रहा है तो हम उस कंडीशन में इसको ऑक्सीज नहीं बोलते, हम इसको ऑक्सन लगाएंगे, यहाँ पर EN लगाएंगे। तो ये भी एक स्पेशल वर्ड है, तो आप बच्चों को डिफरेंस करना बताइए कि स्पेशल वर्ड्स, कुछ ऐसे स्पेशल वर्ड्स होते हैं जिसमें हम वो रूल फॉलो नहीं करते। उसके बाद आता है यूज ऑफ वाई। यहाँ पे जिस वर्ड के पीछे वाई लेटर आता है तो उसमें हम क्या करते हैं, उसमें वाई की जगह पर हम IES का यूज करते हैं। जैसे city, cities, body, bodies, country, countries, cry, cries. उसके बाद एक और स्पेशल वर्ड आता है की। की में भी लास्ट वर्ड क्या है, वाई है, बट हम यहाँ पे IES नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे सिंगल एस लगाएंगे। तो ये भी आप बच्चों को डिफरेंस करना बताइए। उसके बाद आता है use of F, FE। यहाँ पे singular plural मैंने दोनों तरफ लिख दिए हैं कि जहाँ जिस वर्ड के पीछे एफ लगा होता है और FE लगा हुआ होता है, वहाँ पर जब हम एफ को रिप्लेस करते हैं किससे, VES से, तो leaf, leaves, wife, wives, knife, knives, life, lives. उसके बाद एक और स्पेशल वर्ड आता है शेफ। शेफ में हमारा एफ जो होता है, एफ की जगह पर हम VES नहीं लगाते, हम सिर्फ एस लगाते हैं। तो ये कुछ स्पेशल वर्ड्स होते हैं जिसमें हम रूल सेम ही फॉलो करेंगे, सिर्फ एस लगाकर। नेक्स्ट आता है some nouns do not follow rules. कुछ nouns ऐसे होते हैं जो रूल फॉलो नहीं करते, कोई भी रूल फॉलो नहीं करते, जिसे हम इरेगुलर नाउन भी बोलते हैं। For example sheep, deer, bison, hare. ये क्या होते हैं, इनमें हम ना तो एस लगाते हैं, ना ES लगाते हैं, ना ही VES लगाते हैं। ये अपने आप में ही प्लूरल वर्ड होते हैं। तो हम इसमें शिप को, अगर एक से ज़्यादा शिप है एनिमल, तो हम उसमें शिप ही यूज़ करेंगे, डियर को डियर्स नहीं यूज़ करेंगे, डियर ही यूज़ करेंगे, बिजॉन को बिजॉन और हेयर को हेयर ही यूज़ करते हैं। तो ये भी आप बच्चों को लर्न कराइए जो स्पेशल वर्ड्स हैं जिनमें हम प्लूरल फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करते। उसके बाद आता है some nouns change their vowels inside और मिडल ऑफ वर्ड्स। यहाँ पर क्या है, जो वर्ड्स मैंने देखे आप मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पर, जैसे वॉवल बना हुआ है मैन, इसमें वॉवल क्या है A, tooth double O vowel है, वुमेन ए वॉवल है। तो यहाँ पर इस तरह से जो वॉवल्स होते हैं उसकी जगह पर हमारा ई में कन्वर्ट हो जाता है वो। तो ये भी आप बच्चों को समझाइए इस तरह के कुछ एग्जाम्पल लेकर, जैसे मैन का मैन हो गया, प्रोनाउंस मेरा सेम है मैन मैन, बट ए की जगह पर ई आ जाएगा। टूथ, टीथ, वुमेन, वुमेन, तो मैन की स्पेलिंग लर्न हो जाएगी तो वुमेन की अपने आप हो जाएगी। तो इस तरीके से आप बच्चों को करने के लिए दीजिए। सो पेरेंट्स, जितने भी मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाए हैं और स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही आप बच्चों को लर्न कराइए। और ये जो कंसेप्ट है बच्चों के फर्स्ट क्लास से लेके आगे तक काम आते हैं, और बच्चा अगर अभी से कंसेप्ट क्लियर करके चलेगा तो आगे उसको समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप इस तरीके से एक एक दिन में, मतलब पहले एस के समझाइए, फिर ES के समझाइए, फिर IES के समझाइए, फिर आप VES के समझाइए, और कुछ स्पेशल वर्ड्स भी उन्हें करने के लिए दीजिए। तो पहले आप स्टेप बाय स्टेप दीजिए, फिर आप उनको मिक्स करके दीजिए। तो उससे क्या होगा कि बच्चों का एक तो कंसेप्ट क्लियर होगा और उसको आसानी से समझ में भी आ जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।